वृत्त के बाहर का भाग। तीसरा भाग यह वृत्त खुद होगा मतलब अगर यहाँ पर एक ये वृत्त जो है, यह भी एक होगा। मतलब अगर कोई बिंदु, देखो तीन तरीके से आप बिंदु बना सकते हो। अगर मैं एक वृत्त यहाँ पर बना रहा हूँ तो ये बिंदु P कहाँ है? वृत्त के अंदर या बाहर? आप बताओ। बिंदु P वृत्त के अंदर है या बाहर है? चैट सेक्शन में लिखकर बताओ। तो आपको दिख रहा है बिंदु P वृत्त के अंदर में है तो कहेंगे इंटीरियर पार्ट में है, ठीक है। बिंदु Q आपको दिख रहा होगा वृत्त के बाहर में है, ठीक है। तो आप कहोगे बिंदु Q जो है वृत्त के एक्सटीरियर पार्ट में है, बाहर में है, ठीक है, अब बहिर्भाग में है। और बिंदु S के बारे में क्या बोलोगे? बिंदु S अंदर है या बाहर है? तो बिंदु S ना अंदर है ना बाहर है, वृत्त पर स्थित है है ना। तो हम कहेंगे कोई भी वृत्त आप बनाओगे जिस भी तल पर वो स्थित है ना, तीन भागों में बटेगा, एक अंदर का भाग, एक बाहर का भाग, एक वृत्त होगा, ठीक है। इतना क्लियर है कि नहीं है? चैट में लिखकर बताओ, अब गलती नहीं होगा ना? इतना क्लियर है या नहीं बताओ, यस या नो, ठीक है। अब अगर क्वेश्चन कोई आपसे पूछे कि कोई भी वृत्त किसी सतह को कितने भाग में बांटेगा, तो आपका आंसर हमेशा होगा तीन भाग, ठीक है। तीनों भाग के नाम भी आपको पता है। चलिए इसके आगे क्या पढ़ाया गया था? इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा लघु चाप और दीर्घ चाप, ठीक है। तो लघु चाप और दीर्घ चाप क्या होता है? तो अगर हम कोई वृत्त बनाए तो वृत्त के किसी भी दो बिंदु के बीच का जो भाग होता है, कोई भी दो बिंदु बना लिया P और Q, तो इन दोनों बिंदु के बीच का जो भाग दिख रहा है इसी भाग को हम चाप कहते हैं। तो यह भी एक चाप होगा और इस तरफ जो भाग दिख रहा है यह भी एक चाप होगा, है ना। यह भी वृत्त के ही भाग है, है ना, यह भी वृत्त का एक भाग है। तो हम क्या कहेंगे, यह जो छोटा भाग है इस छोटे भाग को हम लघु चाप कह रहे थे, है ना। ये आपको लास्ट क्लास में बताया गया था। छोटे भाग को लघु चाप और बड़े भाग को दीर्घ चाप कहते हैं, है ना। यानी माइनर आर्क और मेजर आर्क कहते हैं, ठीक है। तो दीर्घ चाप को क्या कहेंगे, मेजर आर्क, और लघु चाप को माइनर आर्क। ये पढ़ाया गया था लास्ट क्लास में, ठीक है। इसके बाद एक चीज और पढ़ाया गया था इसके अलावा, इसके अलावा वृत्तखंड के बारे में बताया गया था। तो जब भी आपको वृत्तखंड वर्ड दिखे तो वृत्तखंड में आपको दो चीज याद आना चाहिए। पहला क्या, एक जीवा, देखो इस तरह से याद कर लेना, वृत्तखंड के साथ आपको जीवा और चाप याद रखना है। अब जीवा और चाप लिखने का क्या मतलब हुआ, अगर मैं कोई एक वृत्त बना दूं, ठीक है, अब यहाँ पर एक जीवा बना दे, इस वृत्त पर एक जीवा बना दिया गया, ठीक है, तो यह क्या है, यह जीवा है, और ये नीचे वाले भाग को हम कहेंगे चाप है, है ना। इस भाग को जिसे मैं अभी लाल कलर का बना रहा हूँ, ठीक है ना, तो इस भाग को क्या कहोगे, यह हमारा चाप है। तो जीवा और चाप के बीच का भाग, जीवा और चाप के मध्य का जो क्षेत्र होता है उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे ही हम वृत्तखंड यानी सेगमेंट कहते हैं। इसे ही हम क्या कहते हैं, वृत्तखंड कहते हैं।
है ना? इसे ही हम वृत्तखंड कहते हैं। अब वृत्तखंड कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, एक लघु वृत्तखंड, एक दीर्घ वृत्तखंड, मतलब मेजर सेगमेंट और माइनर सेगमेंट। मतलब जो छोटा भाग होगा उसे लघु कहेंगे, जो बड़ा भाग होगा वो दीर्घ कहेंगे। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है, जो लाल कलर से दिख रहा है, यह छोटा वाला भाग है, तो यह हमारा लघु वृत्तखंड हो गया। तो इस भाग को क्या कहेंगे? लघु वृत्तखंड। ये सारी चीज लास्ट क्लास की है। उसके बाद ये जो हरे कलर का भाग आपको दिख रहा है, इसे भी आप वृत्तखंड कहोगे, क्योंकि यह भाग भी एक जीवा और इस चाप के द्वारा घिरा हुआ भाग है, तो इसे भी हम वृत्तखंड ही कहेंगे। और कैसा वृत्तखंड कहेंगे? इसे हम दीर्घ वृत्तखंड कहेंगे, ठीक है, इसे हम दीर्घ वृत्तखंड कहेंगे, ठीक है। चलिए, तो इतना समझ में आया लघु वृत्तखंड और दीर्घ वृत्तखंड। अच्छा, किसी को मेरी आवाज कट कट के आ रही है क्या? आवाज सही से आ रही? अगर सही से आ रही है तो वाई लिखोगे, और कोई दिक्कत है तो एन लिखोगे। सही से आ रही है तो वाई लिखोगे, ठीक है। एक बच्चे का आंसर है एन, सभी लोग लिखोगे। अच्छा, एक मिनट रुक जाओ, बताओगे आवाज सही जा रही है क्या? आवाज जा रही है या नहीं जा रही है? चैट में लिखकर बताओगे, ठीक है। चलिए, अब सही है ना? चलिए चलिए, अब सही है। अब आगे चलो, माइक बंद रखो। अगर माइक बंद रखोगे तो सभी को आवाज आएगी। चलो, माइक बंद रखना है। तो अभी क्या करते हैं, क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। आपको एक क्वेश्चन दिखेगा जो पिछले क्लास पे आधारित है। तो इस क्वेश्चन का आंसर कहाँ करना है? पोल सेक्शन में करना है, और देखना है ये जो भी क्वेश्चन है ट्रू है या फॉल्स है, मतलब जो स्टेटमेंट दिया गया है वो सही है या गलत है। बस आपको सही या गलत में आंसर करना है। तो बताओ, वृत्त का जो व्यास होता है, वृत्त को दो बराबर वृत्तखंड में बांटते हैं, सही या गलत? यह सही स्टेटमेंट है या गलत स्टेटमेंट है? चलिए, सभी लोग पोल सेक्शन में जाकर आंसर करें, जितने भी लोग अभी वहाँ हो। काफी आसान सा क्वेश्चन है ना। आपको ये पूछा जा रहा है वृत्त का जो व्यास है वृत्त को दो बराबर वृत्तखंड में विभाजित करता है, सही है या गलत है? ये भी लास्ट क्लास में भी ऐसा कुछ पढ़ाया गया था।
चलिए पाँच सेकंड और है। पाँच सेकंड में पोल को एंड कर दिया जाएगा। अभी भी काफ़ी बच्चों के आंसर नहीं आए। पाँच, चार, तीन, दो, एक। देखिए, पोल में आंसर करना बहुत ज़रूरी है। आपको पोल में आंसर ज़रूर करना है। देखिए, अब चैट सेक्शन ओपन है। आप चैट में भी अब जाकर आंसर लिख सकते हो या कोई भी डाउट हुआ तो अब आप पूछ भी सकते हो। देखो, आपसे बोला गया वृत्त का जो व्यास होता है, वृत्त को दो बराबर भागों में विभाजित करता है, ये सही है या गलत है? तो हम इसके लिए एक वृत्त बनाते हैं, है ना? अगर मैं एक वृत्त बनाऊँ, अब इसका क्या बनाते हैं? एक व्यास बना लेते हैं। तो व्यास के बारे में आपको पता है, व्यास एक ऐसी जीवा होती है जो वृत्त के केंद्र से होकर जाती है है ना? वृत्त के केंद्र से होकर जाएगी, है ना? तो इस वाले लाइन को पीक्यू को आप क्या कहोगे? पीक्यू हमारा पीक्यू हमारा व्यास है। अच्छा किसी का माइक ऑन है क्या? चलो। पीक्यू हमारा क्या है? व्यास है। पीक्यू व्यास वृत्त को दो बराबर भागों में बांटता है, यह तो आपको कई बार पढ़ाया जा चुका है। जो भी व्यास होगा वृत्त का, वह वृत्त को दो बराबर भागों में बांटेगा, यह तो आपको पता है। अब यहाँ पर क्या लिखा है? दो बराबर वृत्तखंड में बांटेगा। तो हमें यह भाग जो दिख रहा है, इस भाग को आप वृत्तखंड बोलोगे या नहीं कहोगे? ये बताओ, यह हमारा वृत्तखंड है या नहीं है? हाँ या ना? यह भाग वृत्तखंड है या नहीं है? चैट में लिखो। ठीक है? हाँ तो यह भाग आप वृत्तखंड इसे कहोगे। क्यों? क्योंकि आपको वृत्तखंड के बारे में क्या बताया गया? एक जीवा और एक चाप के बीच के भाग को वृत्तखंड कहते हैं। तो आप कहोगे पीक्यू जो है पीक्यू तो एक व्यास है। तो मैं कहूँगा हर एक व्यास अच्छा किसी का एक का माइक ऑन था।
Hello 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 hello.
तो कोई भी जो जीवा होता है, कोई भी जो व्यास होता है, उसे हम जीवा भी कह सकते हैं। क्यों? आपको व्यास पढ़ाते समय ही मैं बताया था कि जीवा क्या होता है? किसी भी दो बिंदु के बीच अगर हम कोई भी रेखाखंड बना दें तो क्या कहेंगे? उसे हम जीवा कहेंगे। और वह जीवा जो केंद्र से होकर गुजरेगी उसे ही व्यास कहेंगे। तो व्यास क्या है? एक तरह का जीवा ही है। तो इस वाले भाग को क्या कहेंगे? हम कह सकते हैं यह एक वृत्तखंड है है ना? तो यह एक वृत्तखंड है। अब हरे वाला भाग जो ऊपर का दिख रहा है, इसे आप वृत्तखंड कहोगे कि नहीं कहोगे? बताओ। हरा वाला भाग एक वृत्तखंड है या नहीं है? तो बोलोगे हाँ हरा वाला भाग भी एक वृत्तखंड है और ऊपर का भाग और नीचे का भाग बिल्कुल बराबर है। तो हम कह सकते हैं यह स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि कोई भी वृत्त का जो व्यास होगा, वृत्त को दो बराबर वृत्तखंड में बांटेगा। और यह भी देखो, अगर याद करो तो आपको लास्ट क्लास में यह भी पढ़ाया गया था कि अगर दोनों ही वृत्तखंड बराबर हो जाए तो वहाँ पर हम लघु वृत्तखंड और दीर्घ वृत्तखंड की बात नहीं करते, हम वहाँ पर अर्धवृत्त की बात करते हैं, ठीक है? तो यह एक वृत्तखंड भी है और यह एक अर्धवृत्त भी है है ना? ये समझ में आया?
इसे हम वृत्तखंड भी कहेंगे और अर्धवृत्त भी कहेंगे। इतना समझ में आया या नहीं आया? ये बताओ। इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए सही आंसर होगा। ठीक है? तो अगर आपको ये दिया जाए कि वृत्त का व्यास वृत्त को दो बराबर अर्धवृत्त में बांटेगा तो भी सही होगा। अगर हम बोले वृत्त का व्यास वृत्त को दो बराबर वृत्तखंड में बांटेगा तो भी सही होगा। ठीक है? चलिए, अगर ये समझ लिया तो आज की पहली टॉपिक पढ़ते हैं ना? तो आज हमें क्या करना है? तो आज हमारा जो पहला टॉपिक है वह सेक्टर। सेक्टर को हिंदी में क्या कहते हैं? त्रिज्यखंड। अब देखो, जिस तरीके से आपने चाप पढ़ा, सबसे पहले आपने चाप पढ़ा। अच्छा अभी कोई भी हैप्पी न्यू ईयर नहीं बोलेगा। अभी क्लास करेंगे ध्यान से। कोई भी चैट में कुछ नहीं लिखेगा, कोई भी माइक नहीं ऑन करेगा। अभी बस अपना स्क्रीन देखो और शांति से क्लास देखो, है ना? चलो। अब देखो, पहले आपने चाप पढ़ा। चाप कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, एक लघु, एक दीर्घ, ठीक है? उसके बाद आपने क्या पढ़ा? उसके बाद आपने वृत्तखंड पढ़ा, है ना? वृत्तखंड पढ़ा। तो वृत्तखंड भी आपने कहा कि एक लघु, एक दीर्घ होता है। उसी तरीके से त्रिज्यखंड भी दो तरह के होते हैं, एक लघु त्रिज्यखंड और एक दीर्घ त्रिज्यखंड मतलब एक माइनर सेक्टर और एक मेजर सेक्टर। तो पहले हम लोग समझ लेते हैं कि सेक्टर यानी त्रिज्यखंड होता क्या है। उसके बाद सेक्टर पढ़ने के बाद हम लोग देखेंगे कि लघु त्रिज्यखंड क्या होगा और दीर्घ त्रिज्यखंड क्या होगा। चलिए तो अब देखते हैं। देखो, त्रिज्यखंड यानी सेक्टर, देखो क्या लिखा है, केंद्र को एक चाप के सिरे से मिलाने वाले त्रिज्याओं एवं चाप के बीच के क्षेत्र को त्रिज्यखंड यानी सेक्टर कहते हैं। ठीक है, अब देखो क्या बोला गया है, उदाहरण से समझोगे तो समझ में आ जाएगा। अगर मैं एक वृत्त बनाऊं, ठीक है, तो एक वृत्त दिख रहा है। अब यहाँ पर हम एक चाप बनाते हैं। चाप बनाने के लिए क्या करेंगे, वृत्त पर कोई भी दो बिंदु ले लेते हैं। इस वृत्त पर कोई दो बिंदु ले लिया पी क्यू, तो ये इस भाग को आप चाप कहोगे, है ना, इस भाग को आप चाप कहोगे, हाँ या ना बताओ। जो काले कलर का मैं बना रहा हूं उसे आप चाप कहोगे। वृत्त के भाग को चाप कहते हैं। किसी भी दो बिंदु के बीच वृत्त का भाग को हम चाप कहेंगे, ठीक है। अब हम अब अगर हम इसके सिरों को देखें, मतलब चाप का एक सिरा ये हुआ बिंदु P और एक सिरा हुआ बिंदु Q, इन दोनों को हम दो त्रिज्या से मिला दें इस तरीके से, है ना। अगर यह केंद्र है, यह केंद्र है तो हम क्या कहेंगे, यह हमारा त्रिज्या है और यह भी त्रिज्या है। कितना समझ में आया कि दो त्रिज्या हो गया। तो इस भाग को क्या कहेंगे, यह जो भाग आपको दिख रहा है इस भाग को हम त्रिज्यखंड कहते हैं। तो यह जो भाग आपको दिख रहा है इस भाग को ही हम त्रिज्यखंड कहते हैं। तो त्रिज्यखंड समझ में आया क्या कहते हैं, त्रिज्यखंड कैसा होता है ये समझ में आया कि नहीं आया बताओ। त्रिज्यखंड कौन से भाग को कहते हैं, हाँ या ना, चैट में लिखोगे।
ठीक है? तो आपको एक चीज़ और दिख रहा होगा। यहाँ पर आपको एक चीज़ और दिख रहा होगा। यह जो भाग है, यह कैसा भाग है? दो त्रिज्या त्रिज्या में आप इस तरीके से याद रखना, त्रिज्यखंड में। दो त्रिज्या और एक चाप, इस तरीके से भी आप याद रख सकते हो। दो त्रिज्या और एक चाप के बीच का जो भाग होता है, उसे ही हम त्रिज्यखंड कहते हैं। क्या बोला जा रहा है? दो त्रिज्या और एक चाप के बीच का जो भाग होता है, उसे ही त्रिज्यखंड कहते हैं। तो यह जो भाग आपको दिख रहा होगा, जिसे मैं अभी बना रहा हूँ, ठीक है? इस भाग को आप देखो, ये सारी चीज़ों को मैं मिटा रहा हूँ, ठीक है? यहाँ पर हम केंद्र से दो त्रिज्या बना रहे हैं, ठीक है? एक त्रिज्या, दूसरा त्रिज्या। दो त्रिज्या और यह एक चाप, इसके बीच का जो भाग है, इस भाग को ही हम त्रिज्यखंड कहते हैं। तो क्या कहोगे? दो त्रिज्या और एक चाप के बीच के भाग को त्रिज्यखंड कहेंगे। हाँ नितिन, आप बताओ, कोई डाउट है क्या आपका? नितिन, आपका कोई डाउट है तो आप माइक ऑन करके पूछ सकते हो अभी।
सर ये जो बाकी का बचा है इसे भी कहेंगे।
हाँ वो मैं अभी बता रहा हूँ, जो बाकी का बचा है उसके बारे में तो अभी बताया जाएगा, ठीक है? चलिए तो पहले ये समझ लो त्रिज्यखंड होता है क्या? ये तो समझ लिया ना कि इसे त्रिज्यखंड कहेंगे। डेफिनेशन समझ में आया? दो त्रिज्या और एक चाप के बीच के भाग को त्रिज्यखंड कहेंगे, जो कुछ इस तरीके का दिख रहा है, ठीक है? यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा त्रिज्यखंड, ठीक है? अब आप बोलोगे कि सर ये वाला जो भाग है, जैसा अभी नितिन ने पूछा, ठीक है? ये जो बाकी का हिस्सा है, इसे भी त्रिज्यखंड कहेंगे क्या? ठीक है? जो बाकी का हिस्सा है उसे भी त्रिज्यखंड कहेंगे। अच्छा आवाज़ में कोई भी दिक्कत आती है बीच में तो एक बार लेफ़्ट करेंगे और जल्दी से ज्वाइन हो जाएँगे। आवाज़ में कोई भी दिक्कत हो तो एक बार जल्दी से लेफ़्ट करके रिज्वाइन हो जाए। हो सकता है उससे फिर आवाज़ आने लगेगी। चलो, अब देखो, नेटवर्क इशू के कारण कई बार ऐसा हो जाता है आप लोग के साथ। चलो तो ये बाकी वाले हिस्सा को देखते हैं, जैसा अभी पूछा जा रहा था। तो इस वाले भाग को आप देखो तो आप बोलोगे, सर, ये वाला जो भाग है, यह भी तो हमें दो त्रिज्या, जैसा देखो ये वाला भाग आपको दिख रहा होगा ना तो आप बोलोगे यह भी भाग तो दो त्रिज्या और एक चाप के बीच का भाग है है ना? हाँ या ना? दो त्रिज्या और एक चाप के बीच का भाग है या नहीं, ये वाला? चैट में लिखो। हाँ तो आप बोलोगे डेफिनेशन के हिसाब से, परिभाषा के हिसाब से तो यह भी त्रिज्यखंड होना चाहिए फिर, है ना? तो हम बोलेंगे कि हाँ यह भी एक त्रिज्यखंड है, ठीक है? तो क्या कह सकते हैं? त्रिज्यखंड दो प्रकार का होगा होगा। एक छोटा त्रिज्यखंड, एक बड़ा वाला। मतलब छोटे वाले भाग को क्या कहेंगे? लघु त्रिज्यखंड और बड़े वाले भाग को दीर्घ त्रिज्यखंड, ठीक है? तो देखिए, यहाँ पर क्या लिखा गया है? त्रिज्यखंड दो प्रकार के होते हैं। एक त्रिज्यखंड कौन सा होगा? एक लघु त्रिज्यखंड होगा और एक दीर्घ त्रिज्यखंड होगा, है ना? एक लघु त्रिज्यखंड होगा, एक दीर्घ त्रिज्यखंड होगा। तो जो छोटा वाला भाग होगा उसे हम लघु त्रिज्यखंड कहेंगे, जो बड़ा वाला भाग होगा उसे दीर्घ त्रिज्यखंड कहेंगे। इतना समझ में आया? तो यह जो भाग आपको दिख रहा है, इस भाग को आप लघु त्रिज्यखंड कहोगे, और यह जो भाग आपको दिख रहा है जिसे मैं अभी ब्लू कलर से रंग रहा हूँ, तो इस भाग को आप क्या कहोगे? इस भाग को आप दीर्घ त्रिज्यखंड कहोगे। इतना समझ में आया ना? चलिए, तो इसके लिए हम लोग और एक उदाहरण से समझते हैं। देखो, यह आपको आपको एक वृत्त दिख रहा है, यहाँ पर हम दो त्रिज्या बनाते हैं, ठीक है? कोई भी दो त्रिज्या कैसा भी आप बना लो, ठीक है? तो दो त्रिज्या बनाया जा रहा है, ठीक है? तो एक त्रिज्या मुझे दिखाइए, एक त्रिज्या ये, इसका नाम दे दिया गया ओ ए बी। तो आपको पता है यह वाला जो भाग है, यह तो हमारा एक त्रिज्यखंड होगा ही, ठीक है? यह हमारा एक त्रिज्यखंड होगा। देखो, इसे मैं अगर अलग अलग करके दिखाऊं तो आपको ज़्यादा सही से समझ में आ जाएगा। देखो, अगर मैं इस तरीके से यहाँ पर बनाऊं, अब देखना, ठीक है, ये दिख रहा है दो, मतलब आपको क्या दिख रहा है, इस वृत्त को दो भाग में बांट दिया गया है ना, इस वृत्त को दो भाग में बांट दिया गया। अब आपको क्या दिख रहा होगा, यह जो छोटा भाग है जिसे मैं ओ ए बी लिख रहा हूं, अब यहाँ भी आपको ओ ए बी ही दिख रहा होगा, वही भाग है यहाँ पर। तो यह वाला भाग देखो, दो त्रिज्या और एक चाप के बीच घिरा हुआ भाग दिख रहा है ना, हाँ या ना बताओ, दो त्रिज्या एक चाप के बीच का भाग दिख रहा है, तो इसे हम क्या कहेंगे, इस वाले भाग को हम त्रिज्यखंड कहेंगे। तो यह भाग त्रिज्यखंड है, ठीक है, यह भाग आपका त्रिज्यखंड है, ठीक। अब इस वाले भाग की अगर बात करें, आप बोलोगे सर इसका क्या कहेंगे फिर, तो आप बोलोगे यह भी देखिए, यह भी दो त्रिज्या और एक चाप के बीच का ही भाग है, तो इस वाले भाग को भी आप कहोगे कि यह भी हमारा त्रिज्यखंड ही होगा, यह भी हमारा त्रिज्यखंड ही होगा। तो दोनों त्रिज्यखंड है। अब दोनों में अंतर क्या दिख रहा है, दोनों में अंतर यह दिख रहा है कि एक भाग छोटा है एक भाग बड़ा है, बस इतना ही अंतर दिख रहा होगा। तो जो भाग छोटा है उसके लिए आपको बताया गया है, छोटे भाग को हम लघु लिख देते हैं, तो यह हमारा लघु त्रिज्यखंड है, और यह हमारा क्या है, यह हमारा दीर्घ त्रिज्यखंड है। इतना समझ में आया ना, हाँ या ना, ये बताओ।
तो दो त्रिज्या एक चाप के बीच के भाग को त्रिज्यखंड कहेंगे, छोटे भाग को लघु त्रिज्यखंड और बड़े भाग को दीर्घ त्रिज्यखंड कहेंगे, ठीक है? अब देखो, इसको नाम कैसे देते हैं? देखो, नाम देने के लिए भी सीखना है आपको। देखो तो ये सारी चीज़ों को मैं मिटा दे रहा हूँ, ठीक है? ये सारी चीज़ों को मिटा के इसको नाम देने के लिए सीखते हैं। तो अगर मैं इस तरीके से लिखूं ओ ए बी ओ देखो यहाँ पे जहाँ से शुरू करेंगे, जिस बिंदु से शुरू कर रहे हैं, उसी बिंदु पे खत्म भी कर रहे हैं। ओ ए बी ओ ही लिखना है, ठीक है? या फिर आप ऐसे लिख सकते हो ए ओ बी ओ ये भी लिख सकते हो, दोनों बिल्कुल सेम चीज़ है, ठीक है? ओ ए बी ओ लिखो या A O B sorry A O B A लिखना पड़ेगा। मतलब जिस बिंदु से शुरू कर रहे हो उसी बिंदु से आपको खत्म करना पड़ेगा, है ना? तो ऐसे ही त्रिज्यखंड का नाम दिया जाता है। शुरू आप कहीं से भी कर सकते हो, लेकिन जिस बिंदु से शुरू कर रहे हो उसी पे खत्म करना पड़ेगा। तो ओ लिखा, फिर ए लिखा, फिर बी लिखा, फिर ओ लिख दिया। तो इससे ये जो भाग दिख रहा है, यह भाग लघु त्रिज्यखंड को दर्शा रहा है। यह किसे दर्शाएगा? यह लघु त्रिज्यखंड को दिखाएगा, ठीक है? ये लाल कलर का जो भाग दिख रहा है ना, वह वाला भाग। पहले देखो ओ लिखा, पहले ओ लिखा, फिर ए लिखा, फिर बी लिखा, फिर ओ लिख दिया, है ना? तो ये वाला भाग हो गया। समझ में आया? अब देखो दीर्घ त्रिज्यखंड को अगर नाम देना हो, दीर्घ त्रिज्यखंड मतलब ये जो ब्लू कलर का भी जो भाग दिख रहा है, ये वाला भाग, है ना? तो इस भाग को आप कैसे नाम दोगे? ठीक है, तो इस भाग को नाम दोगे, पहले देखो ओ लिखा गया, फिर ए देंगे, फिर इस देखो दीर्घ त्रिज्यखंड पर कोई भी एक बिंदु बना लेंगे यहाँ पर, ठीक है, एक बिंदु यहाँ पर बना लिया सी, कोई भी एक बिंदु बना लो, ठीक है। अब इसका नाम ऐसे देंगे ओ ए सी बी ओ, यह जो भाग है यह दीर्घ त्रिज्यखंड हो जाएगा, ठीक है। ये समझ में आया कि नहीं आया कि क्या मैं बताना चाह रहा हूं? ये समझ में आया कि लघु त्रिज्यखंड और दीर्घ त्रिज्यखंड का नाम कैसे देंगे? तो लघु त्रिज्यखंड के लिए तो सीधे चार बिंदु लिख देंगे ओ ए बी ओ, और दीर्घ त्रिज्यखंड के लिए दीर्घ त्रिज्यखंड पे एक बिंदु बना देंगे और फिर उसका नाम लिख देंगे, उसी ऑर्डर में लिखेंगे, ठीक है। चलो अगर समझ में आ गया तो एक बार जल्दी से मुझे एक क्वेश्चन का आंसर देंगे, ठीक है। मैं फिर से कुछ चीजों को यहाँ पर मिटा रहा हूँ, ठीक है, और आपसे एक क्वेश्चन पूछने वाला हूँ, ठीक है। चलो चैट सेक्शन में आप लोग लिख के बताओगे। अगर मैं यहाँ पर दो त्रिज्या बना रहा हूँ, ठीक है, इस तरीके से, इस बिंदु का नाम है ओ एक्स वाई। अब मैं लघु त्रिज्यखंड का नाम आपसे पूछ रहा हूं, लघु त्रिज्यखंड का नाम बताएं, चैट सेक्शन में लिखकर बताओगे। लघु त्रिज्यखंड का नाम बताओ।
अच्छा लघु त्रिज्यखंड का नाम पूछा जा रहा है। जेड कहाँ से आ गया? जेड तो कहीं दिख ही नहीं रहा। जेड तो कहीं नहीं दिख रहा। हाँ तो इसका आंसर क्या होगा? ओ एक्स वाई ओ। अब देखो, अगर आपसे दीर्घ त्रिज्यखंड का नाम पूछा जाए, दीर्घ त्रिज्यखंड, है ना, इसका नाम पूछा जाए तो आप क्या करोगे? एक बिंदु यहाँ पर बना दोगे। मान लो इसका नाम बना दिया जेड। अब बनाओ, दीर्घ त्रिज्यखंड का नाम लिखोगे। अब दीर्घ त्रिज्यखंड का नाम लिखना है, लघु का कोई नहीं लिखेगा। हाँ बिल्कुल सही। तो आप क्या कहोगे? ओ एक्स जेड फिर वाई फिर ओ। मतलब देखो, पहले ओ लिया, फिर एक्स लिया, फिर जेड की तरफ आया, फिर वाई लिया, फिर ओ लिया। मतलब ये वाले भाग की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो दीर्घ त्रिज्यखंड O X Z Y O होगा और लघु त्रिज्यखंड ओ एक्स वाई होगा। अब बताओ, नाम देने के लिए सीख गए ना सभी लोग? किस तरीके से आप नाम दोगे, त्रिज्यखंड पहचानोगे कैसे? हाँ या ना? ठीक है, वाई एन लिखकर बताएंगे, फिर क्वेश्चन करेंगे। चलिए ठीक है, चलो तो यहाँ पर वही सारी चीज लिखा हुआ है। देखो सारी चीज एक जगह पे लिखी हुई है। त्रिज्यखंड क्या होता है? त्रिज्यखंड दो प्रकार के होते हैं, एक दीर्घ त्रिज्यखंड, एक लघु त्रिज्यखंड। छोटे भाग को लघु त्रिज्यखंड कहेंगे और बड़े भाग को दीर्घ त्रिज्यखंड कहेंगे, है ना। तो अभी देखो पोल सेक्शन में अभी एक क्वेश्चन आ रहा है, तो आपको एक क्वेश्चन दिख रहा है, पोल सेक्शन में जाना है और आंसर करना है। चैट को मैं बंद कर रहा हूँ, अभी चैट में कोई कुछ नहीं लिख पाएगा, ठीक है। पोल सेक्शन में जाए, क्वेश्चन पढ़ो और आंसर करो। देखो तो इसमें आपको त्रिज्यखंड को पहचानना है। पहले देखना है कि कौन से दो त्रिज्या हैं और उनके द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड को आपको पहचानना है। ध्यान से देख के आंसर करेंगे। त्रिज्या और उसके द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड को पहचानना है। अच्छा, अभी भी काफी कम आंसर है। ये क्वेश्चन तो काफी आसान सा था, यह क्वेश्चन तो काफी आसान है। देखो, वृत्त की त्रिज्या और उसके द्वारा बनाया हुआ त्रिज्यखंड को आपको पहचानना है। बिल्कुल जिस तरीके से अभी आपको क्वेश्चन दिया था, बिल्कुल उसी से मिलता जुलता क्वेश्चन है।
चलिए पाँच सेकंड और रुकते हैं। पाँच, चार, तीन, दो, एक। चलिए चैट आपका ओपन है अब। चैट में आंसर भी कर सकते हो और डाउट भी पूछ सकते हो। देखो, यहाँ पर बोला जा रहा है दिए गए वृत्त की त्रिज्या और उसके द्वारा बनाया त्रिज्यखंड आपको पहचानना है, ठीक है? तो सभी ऑप्शन को देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं ऑप्शन ए को। तो ऑप्शन ए में जो ए ओ दिख रहा है तो ए ओ हमारा त्रिज्या है क्या? तो ए ओ को देखते हैं तो हम कहेंगे हाँ ए ओ हमारा क्या है? ए ओ तो त्रिज्या है, ठीक है? उसके बाद डी को देखते हैं। अच्छा धर्मवीर, एक मिनट रुक जाओगे, पहले उसके बाद फिर आपका डाउट लेते हैं, फिर, ठीक है? तो डी को आप देखोगे तो डी क्या है? डी तो हमारा जीवा है है ना? तो जी, ये क्या है? हमारा जीवा है तो यह तो हमारा आंसर नहीं होगा, ठीक है? तो यह हमारा आंसर नहीं होगा, ठीक है? अब ऑप्शन बी की बात करें, ठीक है? ऑप्शन बी को देखते हैं। अच्छा जिनका भी डाउट है कुछ देर रुक जाएँगे, ठीक है? इस क्वेश्चन के बाद आपका डाउट लेते हैं, ठीक है? चलो, अब ऑप्शन बी को देखते हैं। तो ऑप्शन बी में फिर से डी आ गया, तो डी तो हमारा त्रिज्या नहीं है, डी क्या है? डी तो जीवा है, है ना? तो इसलिए यह भी हमारा आंसर नहीं हो सकता, ठीक है? अब सी को देखते हैं, ऑप्शन सी को देखते हैं। अगर ऑप्शन सी की बात की जाए तो ऑप्शन सी में आप क्या बोलोगे? ऑप्शन सी में ए ओ और ओ बी दोनों ही त्रिज्या है, ठीक है? अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो ए ओ और ओ बी दोनों ही त्रिज्या है, ए ओ भी त्रिज्या है और ओ बी भी त्रिज्या है। तो दो त्रिज्या तो हमें दिख गया कि ए ओ भी त्रिज्या है और ओ बी भी त्रिज्या है। अब इस वाले भाग को देखो, ए ओ बी सी ए को, तो ए ओ बी सी ए को अगर हम देखें तो ये सारी चीजों को मैं मिटा दे रहा हूँ। तो ए क्या है? ये वाला भाग है ए, फिर ओ, फिर बी, फिर सी। मतलब ए ओ बी सी ओ को आप देखोगे तो ये वाला भाग की बात की जा रही है ना। तो ये भाग क्या है? ये भाग हमारा त्रिज्यखंड है, है ना। तो हमारा यही सही आंसर होगा। मतलब ए ओ बी ओ क्या है? त्रिज्या हो गया, ए ओ त्रिज्या, ओ बी त्रिज्या और ए ओ बी सी ए हमारा त्रिज्यखंड। तो ये हमारा सही आंसर होगा। अब समझ में आया नहीं आया? अब जिनका डाउट था, पहले नितिन आप पूछ लो आपका क्या डाउट था।
सर त्रिज्या केंद्र से जरूरी है खींचनी?
त्रिज्या, अब देखो यहाँ पर मैं आपका डाउट क्लियर कर रहा हूँ। आप अपना माइक ऑन रखना सबसे पहले, मैं जो पूछ रहा हूँ वो बताना। मैं एक वृत्त बना रहा हूँ, एक वृत्त दिखा आपको,
यस सर।
ठीक है। त्रिज्या क्या होता है? त्रिज्या का परिभाषा आपको याद है क्या?
क्या सर?
त्रिज्या का परिभाषा क्या होता है? रेडियस को क्या किसे कहते हैं?
नहीं पता।
ठीक है, अगर नहीं याद है तो सीधे बता दो, नहीं याद है, ठीक है, चलो। त्रिज्या क्या होता है? किसी भी वृत्त के केंद्र से, ठीक है, वृत्त पर किसी भी स्थित एक बिंदु, मतलब वृत्त पर कोई भी एक बिंदु, यहाँ पर दिखा आपको एक बिंदु बना लिया मैंने पी, ठीक है, तो वृत्त का केंद्र और इस बिंदु को मिला दोगे ना तो इसे ही हम त्रिज्या कहते हैं, ठीक है। तो त्रिज्या हमेशा केंद्र और वृत्त के बीच की ही दूरी होती है, यह इसकी परिभाषा ही है, ठीक है, समझ में आया?
Yes sir.
ठीक है, त्रिज्या हमेशा कहाँ से खींचा जाएगा? केंद्र से ही खींचा जाएगा, वही उसकी परिभाषा ही है। और एक चीज यह भी आपको ध्यान देना है कि जितनी भी त्रिज्या खींचोगे सभी की लंबाई बराबर होगी, सभी की लंबाई बराबर होगी। चलो हो गया। अच्छा हर्ष, आपका भी कोई डाउट था क्या? हर्ष,
यस सर.
हाँ बताओ क्या डाउट था आपका, क्या डाउट था बताओ। चलो
Sir sir D R E त्रिज्या बन सकती है सर.
डीई त्रिज्या कैसे बनेगी? देखो डीई की बात जब कर रहे हैं इस वाले की, तो इसे तो आप क्या कहोगे? डीई के बारे में आप देखो, अगर मैं एक वृत्त बना रहा हूं तो वृत्त पर कोई दो बिंदु बना, बना ले और इसको अगर हम मिला दे तो इस रेखाखंड को त्रिज्या थोड़ी बोलेंगे, इसे तो हम जीवा कहते हैं ना, ये तो आपको परिभाषा में पढ़ाया गया है, उसे तो हम जीवा कहेंगे, ठीक है, उसे त्रिज्या थोड़ी कहेंगे।
Yes sir.
त्रिज्या के बारे में आपको पढ़ाया गया था। त्रिज्या क्या होता है? केंद्र से वृत्त पर तक की कोई दूरी होती है, मतलब इस दूरी को त्रिज्या कहते हैं हमेशा, ठीक है,
Yes sir okay sir.
इसे, इसे हम जीवा कहेंगे। चलो अच्छा, ईश्वर सिंह के नाम से जो बच्चा है, आपका कोई डाउट था क्या? आपने भी भेजा था, आपका कोई डाउट है क्या? अगर डाउट है तो जल्दी से चैट माइक ऑन करके भी पूछ सकते हो। चलिए ठीक है, कोई डाउट नहीं है। अब बताओ ये क्वेश्चन समझ में आ गया ना सभी को? ये क्वेश्चन समझ में आया या नहीं? वाई या एन लिखकर बताओगे। ये क्वेश्चन समझ में आ गया? आगे बढ़ा जाए। चलिए ठीक है, तो हमारा आंसर क्या था? ऑप्शन नंबर सी था। चलिए अब देखो हमें अगला टॉपिक क्या पढ़ना है। अगला टॉपिक जो है यह काफी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। आपके एग्जाम में सबसे ज्यादा क्वेश्चन सरकमफेरेंस यानी परिधि और क्षेत्रफल से ही आता है, ठीक है। तो अगला टॉपिक क्या है? वृत्त की परिधि यानी सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल। अच्छा एक चीज ध्यान दीजिएगा, सरकमफेरेंस और पेरीमीटर में कोई अंतर होता है क्या? यानी परिधि और परिमाप में कोई अंतर होता है? तो नहीं, बिल्कुल सेम ही चीज होता है। परिधि और परिमाप बिल्कुल एक ही चीज होता है, लेकिन बस अंतर यही है कि जब हम वृत्त की बात करते हैं तो वृत्त की बात करते हैं तो ज्यादातर हम लोग परिधि ही शब्द यूज करते हैं, परिमाप यूज नहीं करते, लेकिन होता बिल्कुल एक ही चीज है, ठीक है। तो हम वृत्त की परिधि बोले या वृत्त का परिमाप बोले, दोनों ही चीज़ सेम ही होंगी, लेकिन बोलेंगे ज़्यादातर क्या, वृत्त की परिधि, ठीक है? इतना समझ में आया? तो देखते हैं वृत्त की परिधि होता क्या है, सरकमफेरेंस होता क्या है। अच्छा, नितिन का आंसर है टू पाई आर स्क्वायर. देखते हैं टू पाई आर स्क्वायर होता है, ये सही है या गलत है, ठीक है, आगे देख लेंगे, ठीक है। चलिए देखो सरकमफेरेंस के बारे में क्या लिखा गया है, संपूर्ण वृत्त की लंबाई को उसकी परिधि कहते हैं। अब संपूर्ण वृत्त की लंबाई का क्या मतलब हुआ, ठीक है, संपूर्ण वृत्त की लंबाई का क्या मतलब हुआ, तो यहाँ पर अगर वृत्त बनाया गया तो अगर हम इस पूरे वृत्त की सीमाओं पर चलना स्टार्ट कर दें, ठीक है, ये पूरी सीमा की जो लंबाई होगी, ठीक है, इस वृत्त की जो लंबाई होगी, इसकी लंबाई ही इस वृत्त की लंबाई कहलाती है और इसे ही हम इस वृत्त की परिधि कहते हैं, ठीक है। तो ये जो वृत्त का पूरा लंबाई होगा उसे ही हम परिधि कहते हैं। अच्छा, और अच्छे से समझो, मान लो ये जो वृत्त है यह कोई वायर है ना, कोई भी तार से बना हुआ है, है ना, तांबे की तार आपने देखा है ना, पतला सा, उस तार से यह वृत्त बना हुआ है, ठीक। अब क्या करते हो, इसकी लंबाई जानने के लिए आप क्या करते हो, इसको काट देते हो, यहाँ से बीच से काट दिया आपने, ठीक है, यहाँ से आपने काट दिया। अब क्या करोगे, इसको खोल के आप एक सीधे तार में इसको बदल दोगे, आप इसको एक सीधे तार में बदल दिए, ठीक। अब आप ये बताओगे, ये जो तार की लंबाई होगी, ये जो तार की लंबाई होगी वह इस वृत्त की लंबाई होगी या नहीं होगी, हाँ या ना। अगर इस वृत्त से ही वो तार बना हुआ है, मतलब उस वृत्त को खोल के ही तार बना दिया गया, तो जितने तार की लंबाई होगी वही वृत्त की भी लंबाई होगी, है ना, क्योंकि उसी से बना हुआ है। मान लो अगर ये तार की लंबाई 20 सेंटीमीटर है तो इस वृत्त की भी पूरी एक चक्कर की जो लंबाई होगी वह 20 सेंटीमीटर ही होगी, है ना, है ना। हाँ, तो यही जो लंबाई होती है, इसी लंबाई को हम क्या कहते हैं, इसी लंबाई को वृत्त की परिधि कहते हैं, ठीक है। ये समझ में आया सभी को? ये समझ में आया कि परिधि होता क्या है, ठीक है। अब देखो इसका यूज कहाँ पड़ता है, देखो इसका यूज कहाँ पड़ता है, आपके एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। आपके एग्जाम में कैसा क्वेश्चन पूछा जाएगा, एक वृत्त बनाया गया, ठीक है, कहेगा एक वृत्त के आकार का कोई भी खिलौना है, ठीक है, आपको क्या करना है, इसके चारों तरफ एक टेप लगाना है, ठीक है, एक टेप लगाना होगा। तो आप किसी एक बिंदु से शुरू करोगे और इसके चारों तरफ टेप लगाओगे, तो आपसे पूछा जाता है कितने टेप की जरूरत पड़ेगी। अगर एक चक्कर लगाना है, एक बार आपको टेप लगाना है, तो आपको कितने लंबी टेप की जरूरत पड़ेगी। तो आप क्या करोगे, इस वृत्त की परिधि ज्ञात करोगे, है ना, इस वृत्त की परिधि ज्ञात करोगे, मतलब आप इस वृत्त की पूरी लंबाई ज्ञात करोगे और वो जो भी लंबाई आएगी, मान लो इसकी लंबाई आ गई पंद्रह सेंटीमीटर, तो आप क्या कहोगे, हमें पंद्रह सेंटीमीटर लंबी टेप चाहिए, ठीक है। तो पंद्रह सेंटीमीटर लंबी टेप से आप क्या करोगे, इसको एक चक्कर उसको टेप लगा दोगे, एक चक्कर, है ना, हाँ या ना, ये समझ में आया?
तो, तो ऐसे सारे क्वेश्चन में, ऐसे प्रश्न आपके एग्ज़ाम में अगर आते हैं टेप की लंबाई लगाने वाली, तो ये सारे क्वेश्चन में आपको परिधि ज्ञात करना होगा, ठीक है। चलिए, तो आपको समझ में आया कि परिधि हमें ज्ञात करना पड़ेगा कुछ क्वेश्चन में। तो परिधि ज्ञात कैसे करेंगे, इसको मेजर कैसे करोगे? तो ऐसा पॉसिबल है क्या कि हर बार आप किसी भी वृत्त के आकार का कोई भी वस्तु आपके पास हो तो आप उसे काटोगे, काट के सीधा करके उसको मेजर करोगे? बोलो हाँ या ना, ऐसा कर सकते हैं क्या? जितनी भी वृत्त के आकार की वस्तु होंगी उसकी परिधि नापने के लिए, मेजर करने के लिए हम उसे काट के फिर सीधा करके और उसका परिधि मेजर करेंगे। तो ऐसा नहीं कर सकते। आपके पास मान लो एक चूड़ी है, ठीक है, आपके हाथ में आप लोग कड़ा पहनते हो ना, कड़ा, तो कड़ा भी वृत्त के आकार का है, तो उसकी परिधि मेजर करने के लिए आप क्या करोगे, उसको काट के फिर सीधा करोगे क्या? नहीं करोगे ना, काट के सीधा नहीं कर सकते, ठीक है। चैट में लिखकर बताओ, काट के सीधा नहीं कर सकते, ठीक है। तो हर जगह काट के हम लोग सीधा करके परिधि मेजर नहीं करेंगे। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए एक फॉर्मूला है परिधि को ज्ञात करने के लिए। मतलब देखो, परिधि को परिमाप कहते हैं तो आपको बता दिया गया। तो परिमाप या परिधि निकालने के लिए आपको देखो सीधे एक फॉर्मूला है आपके पास। क्या फॉर्मूला है? परिधि को सी से भी लिखते हैं, ठीक है, सरकमफेरेंस करते हैं ना, तो इसलिए हम इसे परिधि को सी से लिखते हैं। तो सी बराबर टू पाई आर, ये सीधे सीधे आपके पास फॉर्मूला है। तो सरकमफेरेंस या परिधि का मेजर कितना होता है, टू पाई आर के बराबर होता है किसी भी वृत्त के लिए। किसी भी वृत्त की परिधि के लिए क्या फॉर्मूला है, C equal to two pi R, जहाँ पर आर क्या है, आर क्या है, त्रिज्या है, ठीक है, आर क्या है, त्रिज्या है। अच्छा, टू पाई आर स्क्वायर नहीं लिखोगे, किसी का आंसर था टू पाई आर स्क्वायर, ये गलत हो जाएगा।
सर सर वो स्क्वायर गलती से लिखा गया था।
हाँ, गलती से लिखा गया था ना, इसलिए मैं बोला कि वो नहीं होगा, टू पाई आर ही होगा, ठीक है, ये समझ में आया ना। तो टू पाई आर होगा, आर क्या है, त्रिज्या है, पाई क्या है, क्षेत्र, अच्छा क्षेत्र, क्षेत्र, हाँ पाई आर स्क्वायर होता है, आपका आंसर बिल्कुल सही है, वेरी गुड, ठीक है।
सर क्षेत्रफल वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है ना सर।
तो आगे
वही लिख रहा था सर, वो गलती से स्क्वायर लिखा गया।
चलिए, चलिए ठीक है, आगे हम लोग क्षेत्रफल भी पढ़ेंगे, ठीक है, वो नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। अच्छा, पाई का मान बताओगे, किसी को पता है क्या पाई का मान क्या होता है? चैट में लिख दो। पाई का मान किसी को भी पता है तो चैट में लिख दो, पाई का मान क्या होता है। बाईस बटा आठ आया है एक आंसर, बाईस बटा आठ होता है क्या? अच्छा, बाईस बटा सात, गलती से आपने सात लिख दिया है ना, आठ लिख दिया, तो बाईस बटा सात लिख रहे थे, ठीक है। माधव राहुल बाईस बटा सात लिख रहे हैं। अच्छा, बाईस बटा आठ लिख रहे हो, बाईस बटा सात भी लिख रहे हो, ठीक है, बाईस बटा सात होगा, तो बाईस बटा सात होगा। चलो एक चीज तो पता चल गया कि बाईस बटा सात होता है। अच्छा, राहुल एक और आंसर दे रहे हैं थ्री पॉइंट वन फोर, यह भी सही है क्या? थ्री पॉइंट वन फोर भी सही है क्या? हाँ या ना? किसी को अगर पता हो तो आप लोग कंफर्म करके बताओ।
राहुल का आंसर है कि 3.14 भी होता है। चलिए हाँ तो काफी बच्चे ने बोला हाँ सही है, तो बिल्कुल सही है। तो पाई का मान बाईस बटा सात भी होता है, थ्री पॉइंट वन फोर भी होता है, ठीक है। तो दोनों ही आपको याद होने चाहिए। जिनको नहीं पता था तो अपने कॉपी में स्टार मार के नोट कर लो, ठीक है। अपने कॉपी में स्टार मार के वेरी इंपॉर्टेंट करके नोट कर लो, ठीक है। ये सारी चीज सबसे पहले क्या लिखोगे, देखो मैं सारी चीज फिर से लिख रहा हूँ, ठीक है। ये सारी चीज फिर से लिख रहा हूँ, ध्यान से सुनोगे। वृत्त की परिधि का फॉर्मूला क्या होता है, सी बराबर, सी का मतलब सरकमफेरेंस यानी परिधि को दिखाया जा रहा है, सी मतलब परिधि। परिधि का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर, ठीक। आर क्या है, आर इस वृत्त की त्रिज्या है यानी रेडियस है, ठीक है। उसके बाद पाई का मान कितना होता है, पाई का मान बाईस बटा सात होता है, या पाई का मान थ्री पॉइंट वन फोर भी होता है, दोनों ही होता है, ठीक। ये दोनों ही चीजें, जितनी भी बातें अभी लिखी गई है ये सभी की सभी काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आपके एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आएगा, इससे मतलब सीधे सीधे त्रिज्या देके परिधि आपसे पूछी जाएगी। इतना समझ में आया? अच्छा, को, आप एग्जाम में कौन सा लोगे, बाईस बटा सात लेंगे या थ्री पॉइंट वन फोर लेंगे? तो आपके क्वेश्चन में, आपके क्वेश्चन में जो भी दिया रहेगा, अगर बाईस बटा सात दिया रहेगा तो बाईस बटा सात ही लोगे, थ्री पॉइंट वन फोर नहीं लोगे। अगर थ्री पॉइंट वन फोर दिया रहेगा तो थ्री पॉइंट वन फोर ही लोगे, बाईस बटा सात नहीं लोगे, ठीक है। और अगर कुछ भी नहीं दिया रहेगा तो आप कुछ ले लेना, ठीक है। अगर कुछ भी नहीं दिया रहेगा तो आपका मर्जी, कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। चलिए तो अब ये क्वेश्चन करते हैं, ठीक है ना। यहीं पर यहाँ पर लिखा हुआ है वृत्त की परिधि यानी टू पाई आर के बराबर होती है, जहां आर का मान त्रिज्या, आर क्या होता है, त्रिज्या होता है। चलिए तो एक क्वेश्चन बना, पोल सेक्शन में जाकर आंसर करें। वृत्त की त्रिज्या अगर सात सेंटीमीटर है तो वृत्त की परिधि आपसे पूछी जा रही है। चलिए तो इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको कॉपी पेन की जरूरत है, तो आप इसको सोल्व करो और फिर आंसर करो। अगर त्रिज्या सात सेंटीमीटर है तो परिधि आपसे पूछा जा रहा है। अच्छा, इस क्वेश्चन के लिए आपको समय दिया जा रहा है, आप आराम से आंसर करोगे। अगर त्रिज्या सात सेंटीमीटर, कोई भी हड़बड़ी नहीं करेगा, आराम से आप लोग सोल्व करो। अभी अभी फॉर्मूला पढ़ाएगा ना, फॉर्मूला में बस वैल्यू पुट करो और आंसर आ जाएगा।
चलो पाँच सेकंड और रुकेंगे। पाँच सेकंड और समय है, अगर आंसर नहीं किया तो जल्दी से पाँच सेकंड में आंसर करें, फिर पोल सेक्शन को एंड करके इसको डिस्कस किया जाएगा। पाँच, चार, तीन, दो, एक। अच्छा माइक बंद कर देंगे। चलो, अब चैट ओपन है। चैट में भी आंसर कर सकते हो। देखो, आपको दिया क्या गया है? वृत्त का त्रिज्या दिया गया है और वृत्त की परिधि आपसे पूछी जा रही है, यानी सरकमफेरेंस आपसे पूछा जा रहा है। तो फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला क्या है? त्रिज्या, परिधि बराबर टू पाई आर, है ना? यही फॉर्मूला भी आपको पढ़ाया गया, यहाँ आर क्या है? इस वृत्त की त्रिज्या है। तो टू के जगह पर हमने टू ही लिख दिया। पाई का मान कितना है? पाई का मान यहाँ पर दे रखा है बाईस बटा सात, है ना? इस क्वेश्चन में पाई का मान बाईस बटा सात दिया गया है। ऐसे आपको याद होने चाहिए। त्रिज्या का मान कितना है? सात सेंटीमीटर, है ना? त्रिज्या आपको सात सेंटीमीटर दिया गया है। अब इसको आप सॉल्व कैसे करोगे? आपको पता ही है तो काफी आसान है, सात से सात कट जाएगा, है ना? सात से सात कट जाएगा, तो बचा क्या? दो गुना बाईस। तो यहाँ से कितना आ जाएगा? दो और बाईस को आप गुना करोगे तो चौवालीस सेंटीमीटर आएगा। ये समझ में आया? ये समझ में आया कि नहीं आया? आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। ये बताओ समझ में आया या नहीं आया? सभी को आया समझ में? ध्यान से देखो और इस सॉल्यूशन को नोट कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो। अच्छा सॉरी बोलने की कोई जरूरत नहीं, अगर गलती भी हो गई तो कोई दिक्कत नहीं। अब समझ में आया नहीं आया ये बताओ। अब समझ में आ गया ना नितिन? ठीक है, चलो वेरी गुड। अच्छा एक बात और बताओ, यहाँ पर सेंटीमीटर क्यों लिखा गया? यहाँ पर मैं सेंटीमीटर क्यों लिखा चौवालीस सेंटीमीटर? अगर त्रिज्या देखो, ये चीज ध्यान देना, त्रिज्या आपकी सेंटीमीटर में दी हुई थी तो परिधि भी सेंटीमीटर में ही आएगी, है ना? अगर त्रिज्या मीटर में दिया रहेगा तो परिधि भी मीटर में ही आएगा। अगर त्रिज्या मान लो किलोमीटर में दिया रहेगा तो परिधि भी किलोमीटर में आएगा, है ना? तो यहाँ पर अगर एक और ऑप्शन चौवालीस मीटर रहता तो ये हमारा सही आंसर नहीं होता, चौवालीस सेंटीमीटर ही होगा। ये समझ में आया क्या कहा जा रहा है? तो त्रिज्या की जो इकाई होगी वही परिधि की भी इकाई होगी। ये समझ में आया?
हाँ किलोमीटर में भी दिया जा सकता है। मान लो अगर त्रिज्या किसी वृत्त की त्रिज्या किलोमीटर में है तो परिधि भी किलोमीटर में होगा, है ना? कोई बहुत बड़ा पार्क है, मान लो आ, कोई स्टेडियम है आपके हरियाणा में, कोई बड़ा बड़ा क्रिकेट का स्टेडियम है, तो उसकी जो परिधि हो सकती है वो वृत्त का वृत्ताकार हो सकती है ना, तो उसके जो स्टेडियम की जो परिधि होगी वो किलोमीटर में हो सकती है, आधा किलोमीटर, एक किलोमीटर की, है ना, परिधि किलोमीटर में हो सकती है। ये समझ में आया? चलिए तो एक और क्वेश्चन करते हैं ना, ये क्वेश्चन अगर समझ में आ गया तो एक और क्वेश्चन करते हैं। इस क्वेश्चन में देखो क्या पूछा जा रहा है, वृत्त का परिमाप दिया गया है और आपसे वृत्त की त्रिज्या पूछी जा रही है। तो हमेशा ऐसा नहीं होगा कि आपसे हमेशा त्रिज्या देकर वृत्त का परिमाप या परिधि ही पूछी जाए। तो इस बार आपको क्या पूछा जा रहा है, परिमाप देके त्रिज्या पूछा जा रहा है। तो इस क्वेश्चन को भी ट्राई करेंगे। चलिए पोल सेक्शन में जाकर ट्राई करें इस क्वेश्चन को, फिर मैं बताऊंगा। अच्छा, कोई भी हड़बड़ी नहीं करेगा, आराम से इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। हो सकता है इस क्वेश्चन को सोल्व करने में थोड़ी समय लगे, आराम से इसको सोल्व करोगे। देखो वृत्त का परिमाप, अच्छा परिमाप मतलब क्या, परिधि, परिमाप या परिधि एक ही चीज होती है। तो परिमाप दिया गया इक्कीस पाई, तो त्रिज्या आपसे पूछा जा रहा है। चलिए अभी भी आपके पास समय है, आराम से सोल्व करो, आंसर करें। चलिए अब दस सेकंड और रुकेंगे, आखिरी दस सेकंड और है, उसके बाद इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, है ना। पाँच सेकंड और है, आखिरी पाँच सेकंड, पाँच, चार, तीन, दो, एक।
चलिए अब चैट आपका ओपन किया जाता है, आप चैट में भी आंसर लिख सकते हो। तो देखो, वृत्त का परिमाप 21 पाई दिया गया और वृत्त की त्रिज्या आपसे पूछी जा रही है। हम ध्यान से सुनिएगा, इस क्वेश्चन में क्या हो गया, उल्टा पूछ दिया गया। मतलब पिछले बार क्या किया किया गया था, पिछले क्वेश्चन में त्रिज्या आपसे दी गई थी और आपसे परिधि यानी सरकमफेरेंस आपसे पूछा जा रहा था, ठीक है। इस बार आपको क्या बोला गया, परिमाप यानी परिधि 21 पाई दी गई है और त्रिज्या आपसे पूछा जा रहा है, मतलब उल्टा क्वेश्चन आ गया है ना। तो इस बार हम लोग क्या करेंगे, इस बार हम लिखेंगे सी यानी परिधि का जो फॉर्मूला होता है वो टू पाई are के बराबर होता है। ये सही है, सभी को समझ में आया? सी बराबर टू पाई आर होता है, ये फॉर्मूला तो याद है, हाँ या ना? ठीक है, चलिए तो हम क्या करेंगे, सी का मान कितना है, परिधि का मान कितना है ये बताओगे। परिधि का मान कितना है ये बताओगे। क्वेश्चन में देखो और बताओ परिधि का मान कितना दिया हुआ है। तो परिधि का मान 21 पाई दिया गया है, है ना। तो परिधि का मान 21 पाई दिया हुआ है, तो 21 पाई यहाँ पर लिख दिया। 21 पाई बराबर टू पाई are, है ना। इतना समझ में आया। तो हम यहाँ से ये भी लिख सकते हैं टू पाई are का मान 21 पाई के बराबर होगा। अब हम क्या करें, इस टू पाई को, ये जो टू पाई आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिख रहा है, इसको हम उस तरफ ले जाना चाहें तो क्या करेंगे, आर बराबर 21 पाई बटा टू पाई। अब क्या करेंगे बताओ, पाई से पाई कट जाएगा तो लिखेंगे 21 बटा दो और इसको आप सोल्व करोगे तो आपका आएगा 10.5 सेंटीमीटर। ये समझ में आया या नहीं आया ये बताओ, इतना समझ में आया?
सर दोबारा से बताइए।
ठीक है, मैं दोबारा बता रहा हूँ बिल्कुल। चलो, देखो, इस क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है?
बात तो बता दो।
इस बार आपसे त्रिज्या की मान पूछी जा रही है, परिधि की मान दी गई है, ठीक है? परिधि की मान दी गई है और त्रिज्या का मान पूछा जा रहा है। देखो, मैं ये सारी चीजों को मिटा रहा हूँ, फिर से आपको समझा रहा हूँ, ठीक है? चलिए, परिधि का फॉर्मूला क्या होता है, सारी चीज देखना, एक एक स्टेप में आपसे पूछ रहा हूँ। परिधि का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर के बराबर होता है, है ना? परिधि कितना दिया गया है आप ये बताओ, चैट में लिखो, सभी लोग चैट में लिखा करो, जब मैं पूछता हूँ चैट में लिखो। परिधि का मान कितना दिया गया है इस क्वेश्चन में, परिधि का मान कितना दिया गया है? दो नहीं दिया गया, इक्कीस पाई दिया गया है। देखो यहाँ इक्कीस पाई के बराबर है, है ना, ट्वेंटी वन पाई के बराबर है। तो यहाँ पर लिख दिया ट्वेंटी वन पाई, ठीक है, और यही टू पाई आर के बराबर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अगर देखो x अगर y के बराबर है तो y x के बराबर होगा, ऐसा लिख सकते हैं ना, x अगर y के बराबर है तो y x के बराबर होगा। तो 21 पाई अगर टू पाई आर के बराबर है तो टू पाई आर जो होगा वो 21 पाई के बराबर होगा। इतना समझ में आया? अब आप देखो, अब मुझे ये बताओ, अगर 5x, chat में लिखकर बताना, अगर 5x का मान 15 के बराबर है तो x का मान कितना होगा ये बताओगे। 5x का मान 15 के बराबर है तो x का मान कितना होगा? इधर जो मैं पूछ रहा हूं वो बताओ। नहीं, 10 के बराबर कैसे होगा? देखो नितिन, अगर हम पांच को, इस पांच को उस तरफ ले जाना चाहें तो पांच गुना एक्स है ना, तो उधर जाके ये पांच पंद्रह बटा पांच बनेगा, है ना, तो यहां से आएगा तीन। ये समझ में आया या नहीं आया नितिन, आप ये बताओगे। ये समझ में आया नितिन, आप ये बताओ,
यस सर.
ठीक है। तो आप पंद्रह में पांच घटाओगे नहीं, आप डिवाइड करोगे कि पांच गुना एक्स है, है ना। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इस टू पाई को उसी तरीके से इस टू पाई को जब हम उस तरफ ले जाएंगे तो आप कहोगे आर का मान जो होगा इक्कीस पाई बटा टू पाई होगा। उधर जाके इधर गुना में है तो उधर जाके भाग में हो जाएगा, है ना। अब यहाँ से आप क्या कहोगे, यहाँ पाई से पाई कट जाएगा, पाई से पाई कट गया तो बचा क्या, इक्कीस बटा दो। अब इक्कीस को दो से भाग दोगे तो क्या आएगा, दस दशमलव पाँच आएगा, टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आएगा, है ना। तो हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए ही हमारा सही आंसर है, है ना। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये समझ में आया या नहीं आया ये बताओ।
Yes.
अब समझ में आया? अब सभी लोग बताओगे। चलो अगर समझ में आ गया तो एक क्वेश्चन और पूछते हैं, ठीक है। और इस बार आप सभी को चैट में ही आंसर देना है, कोई भी पोल में क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा, ठीक है। चलिए तो अभी एक खाली पेज लेते हैं और खाली पेज में ही चलो, अब ध्यान से क्वेश्चन देखेंगे। अगर मैं हम एक वृत्त बनाते हैं, ठीक है, इस वृत्त का आपका परिधि परिधि दी जा रही है, परिधि की जो लंबाई है वह 16 पाई सेंटीमीटर के बराबर है, या मैं कह रहा हूं 16 पाई मीटर के बराबर है। तो आप बताओ इस वृत्त का व्यास कितना होगा, जल्दी से बताओगे। इस वृत्त का व्यास आपसे पूछा जा रहा है। अगर परिधि 16 पाई मीटर के बराबर है तो व्यास कितना होगा? देखते हैं सबसे पहला सही आंसर किसका आता है। नहीं, व्यास पूछा जा रहा है आपसे, फॉर्मूला नहीं पूछा जा रहा। देखो अगर परिधि 16 पाई है तो व्यास की लंबाई क्या होगी? व्यास भी आपको पढ़ाया जा चुका है, परिधि भी पढ़ाया जा चुका है, तो आप देखो कैसे सॉल्व करोगे इसे। ठीक, चलो अब देखते हैं, है ना। 16 मीटर, एक आंसर आया है 16 मीटर। चलो माधव का आंसर आया है 16 मीटर। अब देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। चलो अब सभी लोग ध्यान से देखना, ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, यही सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। चलो अब देखो क्या लिखा गया है, परिधि कितना है, परिधि दिया गया है 16 पाई, है ना। तो परिधि का फार्मूला क्या है, टू पाई आर, है ना। टू पाई आर बराबर सोलह पाई, है ना। इतना समझ में आया? तो आर का मान कितना होगा, सोलह पाई बटा टू पाई। यहां तक समझ में आया कि नहीं आया ये बताओ, यहां तक समझ में आया? सभी लोग बताओ, यहां तक समझ में आया ना? आर का मान कितना आया, सोलह पाई बटा टू पाई। अब यहां से हम पाई का, पाई से पाई अगर कट कर दे, पाई से पाई कट कर दे तो क्या बचेगा, सोलह बटा दो यानी आठ मीटर। यहां से क्या पता चला, त्रिज्या की जो लंबाई होगी, त्रिज्या की लंबाई कितनी आ गई? आठ मीटर, ठीक है? त्रिज्या की लंबाई आठ मीटर आ गई। आपसे पूछा क्या जा रहा है? व्यास पूछा जा रहा है ना? तो आपको पिछले क्लास में पढ़ाया गया था ना, व्यास जो होता है त्रिज्या का दो गुना होता है। तो व्यास कितना होता है? दो गुना त्रिज्या, है ना? दो गुना त्रिज्या, यानी दो गुना आठ, यानी सोलह मीटर। तो आंसर क्या होगा? व्यास जो होगा वो सोलह मीटर के बराबर होगा। तो माधव का आंसर बिल्कुल सही था। इतना समझ में आया? ये समझ में आया या नहीं आया कि व्यास कितना होगा? सोलह मीटर होगा। अगर परिधि सोलह पाई है तो आप व्यास भी निकाल सकते हो और परिधि भी निकाल सकते हो। चलो तो अभी होमवर्क नोट करेंगे, है ना? तो ये आपका होमवर्क है। तो दो एक्सरसाइज करना है, सेवन पॉइंट वन और एट पॉइंट वन, बस दो ही एक्सरसाइज है। तो इसमें जितने भी क्वेश्चन होंगे ये सभी आपको कर लेने हैं।